बार्गर ब्रेट बो भी कड़ाए में और बिना इस्ट के ये कैसे पॉसिबल होगा? जी हाँ, जरूर होगा. Hello friends, Welcome to Dream Food and Care. मैं रश्मीर, आज ऐसी रेसिपिल आए हो जो आप सोच भी नहीं सकते हो. बार्गर ब्रेट दिमाग में आते ही इस्ट ओवेन क्या-क्या ख्याल मन में आता है. पर आज का वीडियो देखने के बाद आप घर पे आसानी से गैस पर सौप्ट बार्गर ब्रेट बनाकर बार्गर का मजा ले पाओगे. तो जलिए फटा-फट वीडियो को शुरू करते हैं. बिना इस्ट और बिना ओवेन से बर्गर बनाने के लिए पहले बगोने में दो काप मैदा लेंगे. आप आटे सी भी बना सकते हो लेकिन वो ज्यादा सौफ्ट नहीं बन बाएगा. अब एक चमच आइसिंग सुगर लेंगे. चीनी को मिक्सी में पीज कर भी आइसिंग सुगर बना सकते हो. वान फूट चमच नमक लेंगे और आधा चमच बेकिंग पाउडर लेंगे. बेकिंग सोडा नहीं लेना हमें. दो चमच तेल लेना है. तेल के बदले बटर या फिर घी भी ले सकते हो. तेल में सरसुके तेल जैसा हाई फ्लेवर तेल नहीं लेंगे. अब सारे इंग्रिडियंट्स को अच्छे से सुखा है मिला लेंगे. अब आधा चमच इतालियान हार्ट्स मिलाएंगे. आप इसके बदले ओरेगेनों मिला सकते हो या फिर ना भी मिलाओ तो भी कोई बात नहीं. अगर स्वीट बन बनाना चाहते हो तो शकर पाउडर ज्यादा लीच और तेल भी थोड़ा ज्यादा लगेगा. अब एक कब दूद डाल देंगे, दूद से बन में सॉफ्टनेस आएगा. बाकी पानी मिलाएंगे, आप पूरा दूद से बनाना चाहते हो तो पानी का यूज मत लेना. थोड़ा थोड़ा पानी मिलाते जाएंगे और एक सॉफ्ट राटा लगा लेंगे. ज्यादा सॉफ्ट भी नहीं लगाना, हाथ पे तेल लगाके ऐसे गोल-गोल स्ट्रेच करेंगे, ऐसे करने से डो की सारे रेशे खतम हो जाती है और डो सॉफ्ट बन जाता है. अब इस गोला के उपर नीचे तेल लगाकर रेश्ट करवाएंगे, दो से तीन घंटा ढखकर रेश्ट कराएंगे. देखिए दो घंटा हो चुका है, डो काफे पूल गया, अब इससे बहुत अच्छे से मसल लेंगे. स्ट्रेच करकर के मसल लेंगे, इससे ब्रेट, सॉफ्ट और स्पॉंजी बनेगी. अब इक्वेल साइज में काट लेती हो, चार इक्वेल साइज में डो को काट लेंगे. इसे भी गोल को स्ट्रेच करेंगे, उपर से नीचे के तरफ, देखिए एक भी रेशे नहीं आई. अब एक इंट्रेस्टिंग ट्विज देंगे प्रेट में. आपको पता ही है कि बर्गर के उपर सपेद तिल का यूज होता है. लेकिन हम कुछ नया और इंट्रेस्टिंग करेंगे. मैं इसमें वाटरमेलन के बीजों को सुखा कर यूज मिलूंगी. देखिए तर्बुच के कुछ बीज मैंने धोकर सुखा ली थी. अब इसे साइड में से प्रेशर देखे तोड़कर अंदर से सफेद सफेद बीज निकाल लोंगी. तर्बुच के बीज बहुत महेंगा मिलता है इसलिए आप बड़ा साइस के तर्मों से भी बेज निकाल सकते हो. इसके टेस्ट बहुत अच्छा है, स्वीट है. बर्गर ब्रेट में एक अलग ही टेस्ट दे. पहले ब्रेट के उपर दूद ब्रश कर लेंगे. दूद से बर अब देखिए एक कडाई ली मैंने मोटा बेस पला कडाई लेना बरना कडाई जल सकता है. नीचे नमक डाल देंगे. नमक से अंदर हीट इवेंच्वेली स्प्रेड रहेगा और ब्रेट जल्दी से बनके तयार होगा. कडाई को मैंने पाच मिनिट तक प्री हीट कर ली थी ब्रेट को ऐसे जाली में रग दी मैंने आप किसी स्टैन लगा उसके उपर प्लेट में भी ब्रेट बना सकते हो. ये मेरे जुगारो स्टीमर रेडी है. अब लेट के उपर इस छेद को आटे की बनी छोटी सी लोई से बंद कर लेंगे. और लो फ्लेम पर इसे 30 से 35 मिनिट तक बेक करेंगे. देखिए 35 मिनिट में कितना शांदार बर्गर ब्रेट बनकर तयार है. इस ओसम लुक्स के लिए एक लाइक तो बनता है. आप देख सकते हो कितना प्यारा ब्रेट बनी है. नेक्स्ट वीडियो में इसी ब्रेट से में इंट्रेस्टिंग टीस्टी चीजी बर्गर बना कर दिखाऊंगी. तो इसलिए मेरे चनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में जुड़े रहे और मुझे बहुत सपोर्ट करें. ठैंक यू. झाल